नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
मौसम केंद्र Ranchi भारत का सर्वश्रेष्ठ मौसम केंद्र, दिल्ली में मिला सम्मान। मौसम केंद्र Ranchi को भारत के सर्वश्रेष्ठ मौसम केंद्र घोषित किया गया है। भारत मौसम विज्ञान विभाग के एक सौ अड़तालीसवें स्थापना दिवस पर आयोजित समारोह में मौसम केंद्र Ranchi को सम्मानित किया गया। Ranchi स्थित मौसम केंद्र के प्रमुख अभिषेक आनंद ने नई दिल्ली में लोधी रोड स्थित मौसम भवन के वृष्टि सभागार में सर्वश्रेष्ठ मौसम केंद्र का पुरस्कार ग्रहण किया। बता दें, Ranchi के हिनू स्थित मौसम केंद्र की ओर से यह जानकारी दी गई है। मौसम केंद्र ने बताया है कि 15 जनवरी 2023 को भारत मौसम विज्ञान विभाग अपना एक सौ अड़तालीसवां स्थापना दिवस मना रहा है। इस अवसर पर मौसम केंद्र Ranchi को देश का सर्वश्रेष्ठ मौसम केंद्र घोषित किया गया। मौसम केंद्र Ranchi के कार्यालय प्रमुख अभिषेक आनंद भारत मौसम विज्ञान विभाग के स्थापना दिवस समारोह में शामिल हुए। मौसम भवन के वृष्टि सभागार में आयोजित मुख्य समारोह में मौसम केंद्र Ranchi के अभिषेक आनंद के सर्वश्रेष्ठ मौसम केंद्र का पुरस्कार ग्रहण किया गया। Jharkhand में आज से फिर बढ़ेगी ठंड। Jharkhand के ऊपर छाए हल्के बादलों के छंटते ही रविवार से ही ठंड का असर दिखने लगा है। आसमान के साफ होते ही सर्द हवाओं का प्रकोप बढ़ेगा। इसके चलते न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री तक की गिरावट होगी, जिससे कनकनी बढ़ेगी। इसका असर दो दिनों तक रहेगा। हालांकि मंगलवार से दोबारा मौसम के गर्म होने की संभावना है। राज्य में आज कई हिस्सों में कनकनी और ठंड बढ़ेगी। हवाओं के चलते कोहरे और धुंध की स्थिति भी बनी रहेगी। मौसम विभाग के अनुसार राज्य के उत्तरी भाग पर छाए हल्के बादल छट रहे हैं। इसके साथ ही पश्चिमी विक्षोभ का प्रकोप कम हो रहा है। आसमान साफ होते ही ठंड हवाएं चलने लगेंगी। राज्य के उत्तरी भाग में ठंड कुहासा से न्यूनतम तापमान के 8.0 डिग्री से नीचे आने के आसार हैं। मिड डे मील योजना को चूना लगा रहे अफसर, सोशल ऑडिट में खुलासा। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में मध्याह्न भोजन योजना यानी एमडीएम में भारी गड़बड़ी उजागर हुई है। स्कूल में कहीं अनाज कम दिए जाने, कहीं अंडा फल नहीं देने तो कहीं जांच के बाद बिल जमा करने जैसी गड़बड़ियां सामने आई है। यह खुलासा स्कूलों की सोशल ऑडिट के रिपोर्ट से हुआ है। रिपोर्ट मिलने के बाद शिक्षा सचिव ने संबंधित अधिकारियों से स्पष्टीकरण नोटिस के साथ साथ शिक्षकों को भी नोटिस देने का निर्देश दिया। साथ ही विभागीय कार्रवाई शुरू करने को कहा गया है। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग के सचिव के रवि कुमार की अध्यक्षता में पिछले दिनों खूंटी, कोडरमा, dumka, हजारीबाग, जामताड़ा, धनबाद, गोड्डा, लोहरदगा और देवघर में एमडीएम की सोशल ऑडिट हुई। dumka के मसलिया के उत्क्रमिक मध्य विद्यालय गोलापुर में स्कूल का विलय किए जाने के असमंजस में 105 दिनों तक बच्चों को मिड डे मील नहीं मिल सका। ऐसा अगस्त 2019 से जनवरी 2020 तक हुआ। वहीं तत्कालीन बीईओ को इसके लिए दोषी पाया गया। dumka के डीएसी को संबंधित बीईओ के खिलाफ प्रपत्र का गठित कर कार्रवाई के अनुसार प्राथमिक शिक्षा निदेशालय को भेजने का निर्देश दिया गया है।
सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले 10 लाख बच्चे ठंड से ठिठुरने को मजबूर। Jharkhand में सरकारी स्कूलों के बच्चों में से लगभग 10 लाख बच्चों को यूनिफॉर्म नहीं मिल पाई है। ठंड में उन्हें स्वेटर तक नहीं मिल पाया। पिछले दिनों हुई समीक्षा बैठक में यह बात सामने आई थी कि लक्ष्य के विरुद्ध लगभग तिहत्तर प्रतिशत बच्चों को ही इसका लाभ मिला। कुल अड़तीस पॉइंट दो नौ लाख बच्चों में से अभी तक सत्ताईस पॉइंट आठ सात लाख बच्चों को ही पोशाक मद की राशि मिल पाई है। राज्य सरकार ने चालू वित्तीय वर्ष में समग्र शिक्षा अभियान के तहत छत्तीस पॉइंट सात आठ लाख तथा राज्य बजट से एक पॉइंट पाँच एक लाख एपीएल बच्चों को पोशाक उपलब्ध कराने का लक्ष्य रखा था, लेकिन अभी तक कुल सत्ताईस पॉइंट आठ आठ लाख बच्चों को ही पोशाक की राशि उपलब्ध हो पाई है। Ranchi में सांसद खेल महोत्सव 17 फरवरी से। Jharkhand की राजधानी Ranchi में 17 फरवरी से सांसद खेल महोत्सव का आगाज होगा। सांसद खेल महोत्सव के ब्रोशर एवं आवेदन फॉर्म रविवार को जारी कर दिए गए हैं। तीन दिवसीय इस खेल महोत्सव में छह तरह के खेल का आयोजन होगा और खिलाड़ियों को कुल 612 पदक दिए जाएंगे। सांसद संजय सेठ ने कहा है कि Ranchi के इतिहास में यह सबसे भव्य व ऐतिहासिक खेल महोत्सव होगा। उन्होंने कहा है कि सभी खेल अंतर्राष्ट्रीय मानकों के अनुरूप संपन्न होंगे। राजधानी Ranchi के महेश्वरी भवन में ओलंपिक खिलाड़ी रह चुकी रीना कुमारी ने 17, 18 और 19 फरवरी को खेलगांव में आयोजित होने वाले सांसद खेल महोत्सव का ब्रोशर व आवेदन फॉर्म जारी किया। प्रेस को संबोधित करते हुए सांसद श्री सेठ ने कहा है कि यह आयोजन भव्य और ऐतिहासिक होगा। टैक्स लिमिट पाँच लाख हो, Ranchi के चार्टर्ड अकाउंटेंट की राय। आम बजट को लेकर आयोजित परिचर्चा में चार्टर्ड अकाउंटेंट ने कई मांग रखी है। इस दौरान जहां ढाई लाख से बढ़ाकर पाँच लाख रुपए टैक्स लिमिट करने की मांग की गई, वहीं जीएसटी और इनकम टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन को इम्प्रूव करना चाहिए। साथ ही करदाता फ्रेंडली हो, अधिकारियों की जिम्मेदारी तय होनी चाहिए, जीएसटी एमनेस्टी स्कीम जरूरी है। Ranchi शाखा के पूर्व अध्यक्ष सीएम विनोद बंका ने कहा है कि वेतनभोगी वर्ग के टैक्स लिमिट को अढ़ाई लाख रुपए से बढ़ाकर पाँच लाख रुपए करना चाहिए। वहीं अस्सी सी के लिमिट को डेढ़ लाख से बढ़ाकर तीन लाख रुपए करना चाहिए। Jharkhand के खिलाड़ियों को बजट में आयुष्मान का मिले लाभ। खेल और खिलाड़ियों के लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है इंफ्रास्ट्रक्चर और खेल से जुड़ी सुविधाएं। इसके लिए ही बजट में प्रावधान करना चाहिए। इसके अलावा राज्य स्तरीय मेडल विजेता खिलाड़ियों को भी आयुष्मान की सुविधा दी जाए, जिससे खिलाड़ी खुलकर खेल सके। यह बात Jharkhand ओलंपिक एसोसिएशन के कार्यालय में बजट पर आयोजित परिचर्चा के दौरान खेल संघ के पदाधिकारियों और कोच ने कही। Jharkhand ओलंपिक संघ के महासचिव डॉक्टर मधुकांत पाठक ने कहा है कि बजट ऐसा हो जो इंफ्रास्ट्रक्चर को सपोर्ट करे। इसके साथ ही राज्य में ट्रैक और स्टेडियम का प्रावधान बजट में होना चाहिए।
अनुबंध कर्मियों की सेवा नियमित किए जाने का आदिवासी संगठनों का विरोध। Jharkhand के सरकारी विभागों में नियुक्त हजारों अनुबंध कर्मियों की सेवा नियमित किए जाने की प्रक्रिया का आदिवासी संगठनों ने विरोध किया है। इसको लेकर 16 जनवरी को दिन के तीन बजे आदिवासी संगठनों के प्रतिनिधि जयपाल सिंह स्टेडियम में जमा होंगे और मशाल जुलूस के साथ अल्बर्ट एक्का चौक पहुंचकर सरकार का पुतला दहन करेंगे। धर्मगुरु बंधन तिग्गा की अध्यक्षता में राष्ट्रीय आदिवासी समाज सरना धर्म रक्षा अभियान की बैठक में यह निर्णय लिया गया। इस बैठक में यह भी कहा गया है कि संविदा की नियुक्तियों में एसटी एससी आरक्षण का खुलेआम उल्लंघन हुआ है। मुख्यमंत्री इस तरह की गलती न करें, अन्यथा राज्य भर में आदिवासियों का बड़ा आंदोलन होगा। राज्य सरकार से मांग की गई है कि बैकलॉग वैकेंसी का आकलन कर उनके विरुद्ध नियुक्ति प्रक्रिया जल्द शुरू की जाए। बल्क में कामगारों की आवश्यकता वाले पोस्टर चिपकाने वाली कंपनी के खिलाफ शिकायत जांच शुरू। Jharkhand में एक बार फिर कई बड़ी एजेंसियों ने घरेलू नौकरी की तलाश तेज कर दी है। यहां से छोटे बच्चों, युवाओं और महिलाओं को ले जाकर महानगरों में डोमेस्टिक हेल्पर घरेलू कामगार के तौर पर काम कराते हैं और इनका शोषण होता है। दर्जनों की संख्या में ऐसे मजदूरों को हर महीने दो महीने पर मुक्त कराया जाता है। बता दें, Ranchi के कई चौक चौराहों पर इन दिनों एक कंपनी ब्रूम्स के पोस्टर लगे हुए हैं, जिसके अनुसार दिल्ली में नौकरी के लिए तेरह से सोलह हज़ार रुपये तक वेतन हर माह मिलेगा। बड़ी बात तो यह है कि कंपनी Jharkhand में निबंधित भी नहीं है और यहाँ से बेरोजगार युवक युवतियों को नई दिल्ली में ले जाकर नौकरी पर लगाना चाहती है। 25 से 28 जनवरी तक हाई अलर्ट पर Ranchi. 25 जनवरी से 28 जनवरी तक Ranchi पुलिस को तीन मोर्चे पर काम करना होगा। एक तरफ तो जहां 26 जनवरी को लेकर पुलिस को विशेष चौकसी बरतनी है, तो वहीं दूसरी तरफ भारत और न्यूजीलैंड की क्रिकेट टीमें 25 जनवरी को ही Ranchi पहुंच जाएगी। ऐसे में दोनों टीमों की सुरक्षा को लेकर भी तगड़े बंदोबस्त पुलिस को करना पड़ेगा। वहीं सरस्वती पूजा को लेकर भी पुलिस को तैयारी करनी है। बता दें, 25 जनवरी से लेकर 27 जनवरी तक Ranchi पुलिस को शहर की सुरक्षा व्यवस्था को लेकर काफ़ी मकसद करनी पड़ेगी। धन्यवाद।